आज हम एक ऐसी सिचुएशन के बारे में बात करने वाले हैं जो हिप जॉइंट से लेके थाई से लेके बैक तक पस का डिस्चार्ज करती है। ख़ास तौर से इंडिया में जहाँ tuberculosis का इन्फेक्शन बहुत कॉमन होता है, एक ऐसा पस, एक ऐसा इन्फेक्शन जो बैक पेन से लेके हिप पेन से लेके थाई पेन तक कर सकता है। इसको समझने की और ट्रीटमेंट करने की कोशिश करते हैं कि ये कंडीशन जो होती है, पहले इसको समझने के लिए दो मसल्स को जानना ज़रूरी है। एक मसल होती है illiacus मसल और एक होती है psoas muscle. ये दोनों मसल्स जो होती हैं वो एक ख़ास पॉइंट पे जाके लगती हैं, जो फीमर बॉन्ड का एक ख़ास पॉइंट होता है जिसे हम एल टी या लेसर ट्रोकेंटर बोलते हैं। वहाँ पे जाके दोनों मसल्स लगी होती हैं। ऊपर से जो इनका डिसेंट होता है, illiacus मसल्स जो होती है हमारी पेल्विक बोन के साथ होती है, जबकि psoas muscle ऊपर से स्पाइन से आती है। इस बात को समझना इसलिए ज़रूरी है कि जो abscess बनती है, अगर स्पाइन में tuberculosis का इन्फेक्शन होता है, क्योंकि psoas muscle वहाँ से अटैच होती है, तो वो इन्फेक्शन ट्रेवल करते हुए मसल के साथ साथ नीचे हिप जॉइंट और थाई तक जा सकता है। इसलिए इस बात को समझना ज़रूरी था। तो इस प्रकार से ये इन्फेक्शन ट्रेवल करता है। अब ये इन्फेक्शन होता क्यों है? एक तो ये इन्फेक्शन उन लोगों के अंदर बहुत कॉमनली होता है जिनकी इम्यूनिटी कम होती है, चाहे वो डायबिटीज़ की वजह से इम्यूनिटी कम हो, किसी किडनी की बीमारी की वजह से, एच I V या एड्स जैसे इन्फेक्शन के अंदर हो, या पेशेंट किसी ऐसी मेडिसिन पे चल रहे हैं, स्टेरॉइड्स पे या इम्यूनोसप्रेसेंट ड्रग पे चल रहे हैं, तो उनके अंदर इन्फेक्शन होने के चांसेस बहुत होते हैं, तो उसकी वजह से कोई इन्फेक्शन हो जाए। तो ऐसी इन्फेक्शन की कंडीशन में ये कंडीशन में abscess बनता है, जो बैक में भी मिल सकता है, फ्रंट ऑफ थाई में भी मिल सकता है, हिप जॉइंट में भी मिल सकता है और आसपास के सारे एरिया में ये abscess मिल सकती है। इंडिया में tuberculosis ज़्यादा है तो tuberculosis वाली psoas abscess मिलती है, जिसे हम कोल्ड abscess भी बोलते हैं। ज़रूरी नहीं है कि tuberculosis ही हो। कई बार क्या होता है, अगर कोई ब्लड के थ्रू इन्फेक्शन ट्रेवल कर रहा है और वो इन्फेक्शन आके इन iliopsoas muscle के अंदर चला जाए तो उसकी वजह से भी इन्फेक्शन फैल सकता है। दूसरे बैक्टीरियल इन्फेक्शन में सबसे कॉमन स्टेफिलोकोकस ऑरियस का इन्फेक्शन होता है ज़्यादातर केसेस के अंदर, जो ब्लड के थ्रू आता है, जिन लोगों की इम्यूनिटी कम होती है और मसल के थ्रू ऊपर नीचे चला जाता है। tuberculosis क्योंकि पॉट स्पाइन जो होती है, स्पाइन की कंडीशन जो होती है, उसमें स्पाइन में डी ट्वेल्व लेवल की जो वर्टिब्रा है वहाँ से लेके एल फाइव तक psoas muscle का अटैचमेंट होता है। तो इनमें से किसी भी लेवल की बोन में अगर इन्फेक्शन होगा तो वो बोन का इन्फेक्शन मसल के through hip joint, back of patient या थाई तक जा सकता है।
कुछ केसेस में ये इन्फेक्शन हिप जॉइंट के अंदर भी जा सकता है, क्योंकि एक बरसा होता है, एक तरीके की सैक या थैली होती है जो हिप जॉइंट के ऊपर होती है और iliopsoas मसल के नीचे होती है। तो अगर इन्फेक्शन ट्रैवल करता है तो 15-20 परसेंट लोगों के अंदर इसका कम्युनिकेशन इस सैक का हिप जॉइंट से होता है, तो वहाँ ये इन्फेक्शन वहाँ भी जा सकता है। जब हमें इसका पूरा ट्रैक्ट पता होता है तभी जब हम ठीक करने वाले हैं, इस एब्सेस को निकालने वाले होते हैं, तभी हम सीटी स्कैन, अल्ट्रासाउंड या एमआरआई से जब पता लगा लेते हैं कि ये एब्सेस कहाँ बनी है, क्योंकि ये बैक में भी बन सकती है, ये फ्रंट ऑफ थाई में भी हो सकती है, ये हिप जॉइंट के आसपास भी हो सकती है और हिप जॉइंट के अंदर भी जा सकती है। तो इसीलिए ये पता लगाना कि कितने अमाउंट ऑफ एब्सेस है और किस लोकेशन पे है, तो उससे ट्रीटमेंट करने में आसानी रहती है। जब इस एब्सेस को निकालना होता है तो इसको निकालने के दो तरीके होते हैं। पहली बात तो अल्ट्रासाउंड में देख के इस एब्सेस तक पहुंचा जा सकता है। वो डिपेंड करता है कि कौन सी लोकेशन पे ये एब्सेस है। उसका एक बेनिफिट ये है कि बिना सर्जरी के आप एब्सेस निकाल लेते हैं, साथ ही साथ आप इसको जांच के लिए भेज सकते हैं, पता लगा सकते हैं कि ये tuberculosis का इन्फेक्शन है या बैक्टीरिया का इन्फेक्शन है। दूसरे केसेस में जब आपको पता है और इसको आप पूरी तरीके से सारी एब्सेस को निकालना चाहते हैं, कंप्लीटली निकालना चाहते हैं, तो सर्जिकली ये पहले डिसाइड कर लिया कि ये एब्सेस की लोकेशन कहाँ है और फिर उसके बाद इंसीजन लगा के, कट लगा के उस एरिया से पस को ड्रेन करके बाहर निकाल दिया जाता है। इसके अंदर एक और इंटरेस्टिंग सिचुएशन ये होती है कि बहुत सारे पेशेंट जब आते हैं तो उनका हिप जॉइंट मुड़ता नहीं है, मतलब वो हिप जॉइंट को फोल्ड करके लगते हैं। तो ऐसा लग सकता है कि पेशेंट भी कंप्लेन करे कि प्रॉब्लम हिप जॉइंट के अंदर है, डॉक्टर को भी ऐसा लगे कि ये हिप जॉइंट के अंदर है, पर जब जांच होती है, प्रॉपर हिस्ट्री ली जाती है, क्लिनिकल एग्जामिनेशन किया जाता है, तो पता लगता है कि ये हिप जॉइंट के अंदर नहीं है, ये इन्फेक्शन हिप जॉइंट के ऊपर है और उसके पेनफुल होने की वजह से पेशेंट अपने कंफर्ट के लिए हिप जॉइंट को मोड़ के रखता है और उस कंडीशन को हम बोलते हैं स्यूडोफ्लेक्शन डिफॉर्मिटी। ये क्लासिकल प्रेजेंटेशन होती है psoas abscess के लिए या iliopsoas abscess के लिए। दूसरा, इंडिया में क्योंकि tuberculosis बहुत ज़्यादा कॉमन कंडीशन है, तो जब इस एब्सेस को निकाल भी लिया जाता है उसके बाद भी हम एंटी ट्यूबरकुलर मेडिसिन्स एक लंबे ड्यूरेशन तक देते हैं। स्पेशली ऑर्थोपेडिक्स में ये ड्यूरेशन नौ महीने से डेढ़ साल तक होता है, जिसमें अलग अलग tuberculosis की मेडिसिन दी जाती है। बैक्टीरियल में एंटीबायोटिक इतने लंबे पीरियड तक नहीं चलती हैं, पर बैक्टीरियल इन्फेक्शन अगर नहीं है, ये tuberculosis का इन्फेक्शन है, तो एंटीबायोटिक लंबे समय तक चलती है। साथ ही साथ स्पाइन का चेकअप होना भी ज़रूरी है, जहाँ से ये इन्फेक्शन ट्रैवल करके मसल के अंदर आया है। तो अगर उसके अंदर कोई प्रॉब्लम है तो उसके हिसाब से उनको ब्रेसेस दी जाती हैं, कैसे प्रोटेक्टेड वेट बेयरिंग चलना फिरना होता है, उस चीज़ के बारे में बताया जाता है। तो ये एक ऐसी सिचुएशन है जिसकी अलग अलग प्रेजेंटेशन हो सकती है। अगर पूरी जानकारी नहीं होती है तो एक कन्फ्यूजन की स्टेट बनी होती है पेशेंट के लिए और शुरुआती स्टेज में डॉक्टर्स के लिए भी। पर जब आप इसको समझ जाते हैं तो इसको ट्रीट करना आसान होता है।